कि ये दीन बनाने का काम जो अल्ला तबनाना था ये अल्ला तबवत कर चुका है कुछ पैंडिंग नहीं है कुछ बचा नहीं है जो भी दीन बनाना था बन चुका अल्ला ने बना दिया जब अल्ला ने बना दिया तो तुम्हारे लिए बचा किया भी जब अल्ला ने बना दिया है तो तुम्हारे लिए बचा किया अब तुम क्या करोगे अच्छा ये बात कहा है ये उसूल कहा है कि जो भी दीन बनना ता ला ने बना दिया पुरान दिस दोनों में पुरान में देखे ला फरमाता है अल्याओमा अक्मलतु लकुम दीनकुम आज मैंने तुम्हारा दीन मुकमल कर दिया तो अल्ला का जो काम था अल्ला कर चुका है कुछ छोड़ा नहीं कि तुम आओ हाथ बढ़ा हो तुम्हारे लिए कुछ बचा नहीं कि तुम भी आके हाथ बढ़ा हो ना ना दीन बनाने का जो काम अल्ला ताला का था अल्ला ने उसको कर दिया जो अल्ला ताला को बनाना था अल्ला ने बना दिया और एलान भी कर दिया आज तुम्हारा दीन मुकमल कर दिया गया जब दीन मुकमल कर दिया तो भाई आपके लिए बचा क्या ना सहिया के नाम पे ना हसना के नाम पे ना बुराई के नाम पे ना अच्छाई के नाम पे जो हो नाता हो गया आप अब तो फुल्स टाप लग चुका अब उसमें कोई करेक्शन नहीं हो सकता ना कुछ आप अडि कर सकते अच्छाई तो कुरान में है कि Allah Ta'ala मुकमल कर चुका है और जो भी अल्लाव की तरफ से मुकमल था वो आपको फारवड भी किया जा चुका है अधिश में भी अल्लाव के नबी मुखारी उकरा के लिए से अल्लाव के नबी सल्लालाहु अल्सुल में सहावे कराम से पूछा क्या मैंने सब कुछ बता नहीं दिया पहुँचा नहीं दिया फारवड नहीं कर दिया अठेक्राम ने कविच अधिए नभी का ऐलान जो कुछ दीन था- पहुंचाई है अब बचाए है उत्तर आपको चुका लोक दीन बनके वह लुख चुका है आधि अनलोंक निंगा उसमे कुछ regular वाइट नहीं कर सकते हैं, तो यह दूसरा उसूल है, पहला दीन बनाने के काम स्रिफ अल्ला का था, दूसरा अल्ला यह कर चुका, यह दो उसूल भी समझ जाएं, तो आगे कुछ और बात करने की जरूत नहीं है, लेकिन हम आगे बढ़ते हैं, एक तीसरा उसूल देखते हैं काम संगल के जता हैं, जढागे लेकिन कर चाने का हैं, एक अप confused दो जठाएं।